नमस्कार, मैं हूँ रोहित खन्ना, आप देख रहे हैं हमारा चैनल AC Astro और हर बार की तरह आज हम एक नए असेंडेंट यानी कि नए लगन के बारे में बात करने वाले हैं, वो भी शनि को रिलेटेड, क्योंकि शनि महाराज 17 जनवरी को चेंज होने जा रहे हैं। सबसे पहले हम आकाश चौहान का स्वागत कर लेते हैं जो कैलगरी से हमारे साथ जुड़े हैं। आकाश, आपका बहुत-बहुत स्वागत है। और दो लग्नों की हम बात कर चुके हैं और मिथुन लगन बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहा था कि भाई मुझे बता दो जल्दी क्या होने वाला है।
एग्जैक्टली रोहित जी, अ, पहले तो सभी लोग जो हमारे साथ जुड़े उनको वेलकम, हेलो एंड अ, अभी हम अ, हमने दो वीडियोस ऑलरेडी कर लिए, एरीज एंड टॉरस। नाउ हम जेमिनाई की बात करेंगे और उसी के साथ ये देखिए कि ये रहा जेमिनाई का चार्ट।
जी जी।
जेमिनाई वालों के भाग्य स्थान में शनि ट्रांजिट कर रहे हैं अपने बेस्ट राशि में, बेस्ट जगह पे, फुल पावर में।
हम्म, हम्म, फुल पावर में, क्या बात।
सो मतलब इनकी कुंडली में तो हर चीज की वाहवाह ही वाहवाह है। आप देख सकते हैं शनि नौवें घर में बैठ के तीन दृष्टियाँ डाल रहे हैं। सबसे पहली दृष्टि डाल रहे हैं वो अपने ग्यारहवें घर पे, सेकंड दृष्टि डाल रहे हैं वो थर्ड हाउस पे और तीसरी दृष्टि डाल रहे हैं वो अपने सिक्स्थ हाउस पे, Gemini Ascendent वालों के लिए।
जी। आपने बिल्कुल सही कहा कि शनिदेव इस वक्त मिथुन राशि वालों के लिए मुझे लगता है सबसे बेस्ट पोजीशन पे आने वाले हैं, भाग्य का विस्तार करने वाले हैं।
इनके एग्जैक्टली, आप देख सकते हैं रोहित जी, इसका इसका लॉजिक है। इसका लॉजिक ये है कि सबसे बड़ी बात यह है कि मरकरी एंड सैटर्न आर परम मित्र, वो कभी एक दूसरे का कुछ नहीं बिगाड़ते। और जिस हिसाब से मरकरी यहाँ, मरकरी जिस भी तरह से इनकी राशि में, इनकी कुंडली में प्लेस्ड होंगे, वो लग्नेश होने की वजह से वो भी इनको तकलीफ नहीं देंगे। और शनि की ये ट्रांजिट इनके लिए भाग्य स्थान की ट्रांजिट है, मतलब इनके सारे रुके हुए काम जो भाग्य से रिलेटेड थे, जैसे विदेश यात्रा, फॉरेन की फाइल लगना।
हम्म।
आप देखो तीसरे घर में दृष्टि, वीजा, अगर इनके वीजा लगे हुए, वीजा प्रोसेस में है, वीजा तुरंत मिलेगा।
हम्म।
इनके 11th house gains, higher higher goals मिलेंगे, हायर गेन्स मिलेंगे। इनके बड़े भाई भाई बहनों से इन्हें बहुत सारे गेन्स मिलेंगे। इनके सिक्स्थ हाउस पे जो दृष्टि डाल रहे हैं वहां से रोहित जी सारे दुश्मन जल जाएंगे, उनको जला देगा ये शनि का ये एस्पेक्ट।
हम्म, हम्म।
थोड़ी इसमें नेगेटिव भी आ, हम थोड़ा सा we have to be careful because ये तीनों दृष्टियां है पड़ तो शत्रु स्थान पे पड़ रही है, लेकिन हनुमान चालीसा जैसे एक छोटा सा उपाय करके ये सारी चीजें इनके लिए चुटकी बजा के गायब हो जाएगी।
बिल्कुल सही कहा आपने। और नौवें घर में जैसे कि हमने पहले बताया शनिदेव जहां बैठते हैं वहां बहुत अच्छा करते हैं, विस्तार करते हैं। और एक चीज हम यहाँ पे क्लैरिफाई कर दें कि हम आपको डराने वाले बिल्कुल नहीं है कि शनिदेव ये कर देंगे, क्योंकि अगर आप एक सबसे अच्छे ग्रह की सबसे नेगेटिव इमेज बनाएँगे तो वो भी अच्छी बात नहीं है। हम वो टिपिकल ट्रेडिशनल एस्ट्रोलॉजर नहीं हैं जो आपको कहेंगे शनिदेव आ गए हैं फटाफट ये दे दो मुझे, नहीं तो कुछ हो जाएगा। <laughs> क्योंकि शनिदेव जहाँ दृष्टि डालते हैं डेफिनेटली वहाँ पर वो बुरा नहीं करते हैं, वहाँ पे आपके लिए एक चैलेंज थ्रो करते हैं वो कि भाई मेरा ये चैलेंज एक्सेप्ट करो और आपको इसे अच्छी तरह से और मेहनत से करना है, क्योंकि मैं इस घर में आपको थोड़ी डिफिकल्टी दे रहा हूँ, आप और मेहनत कीजिए।
एग्ज़ैक्टली।
तो आपने सही कहा, अगर गेन्स वाले घर पे दृष्टि एक चैलेंज दे दिया, भाई इच्छाएँ पूरी करनी है, वो इच्छा का घर भी है, तो आप थोड़ी मेहनत करो। पराक्रम पे दृष्टि दे दी, मेहनत कराने के लिए पहले ही एक्टिवेट कर दिया, और छठे घर में जो दृष्टि दी है वो तो वाकई आपने सही कहा कि दुश्मन तो अपनी खैर मना ले इस बार मिथुन लगन वालों के, जबरदस्त रहने वाला है ये उनके लिए ट्रांजिट।
जी, और इ- इनके लिए अगर छोटे से रेमेडीज़ की बात करें, तो इनको ना बहुत इम्पोर्टेंट ये है कि हनुमान चालीसा का बहुत ईमानदारी से और बहुत दिल से, मन से अ, उसका उच्चारण करे एंड छाया पात्र करे, अप- अ, अपनी छवि को देखे अ अ, सरसों के तेल में और उसको जाके मंदिर में चढ़ाए, ना शनिदेव पे डाले, ना कुछ ए- और ना कोई तरह का पॉल्यूशन करे, ना उसे ज़मीन में डाले, ना उसे किसी मूर्ति पर डाले।
मस्ट, मस्ट, मस्ट। बिल्कुल आकाश, एक चीज और यहाँ पे अगर हम थोड़ा सा डिस्कस कर लें कि राहु ऑलरेडी इनके 11वें घर में चल रहा है तो गेन्स तो चल ही रहे होंगे नो डाउट, और गुरु यहाँ पर 22 अप्रैल को आ जाएँगे, तो गुरु चंडाल योग जरूरी नहीं है सब जगह बुराई करे वो।
अरे मैं तो मैं नहीं, मैं तो ये जब मैंने जब ये बना रहा था, मैं तो इतना एक्साइटेड था कि काश ये मे <laughs> मेरा लगन होता, तो हमें भी बहुत गेन्स होते, बहुत फ़ायदे होते, बट इनकी तीनों जगह दृष्टि बहुत ज़बरदस्त चल रही है। एंड अ, एक और इसमें अ, थोड़ा-सा ध्यान रखने वाली बात जो है ना, रोहित जी, वो है इन जो शनि की तीसरी दृष्टि है वो रोग ऋण शत्रु पे है।
हम्म।
तो इनके शत्रु भी काफ़ी एक्टिव हो जाएँगे इस इस समय और इनके शत्रु इनको तकलीफ देने की कोशिश करेंगे।
नहीं पहुंचाते। हम्म।
लेकिन क्योंकि शनि भाग्य स्थान में बैठा है तो इनको ये भी ध्यान रखना चाहिए कि इनका भाग्य तो इनके साथ ही काम करेगा, शत्रु इनका कुछ बिगाड़ नहीं पाएँगे। पर you know कभी-कभी छोटी-छोटी चीज़ों से भी शत्रु ऐसा तकलीफ पहुँचा देते हैं कि अ, you have to be very careful in talking, in dealing with finances, किसी को लोन देना, क्योंकि ये लोन का घर है, ये लोन लेने का भी घर है, लोन देने का भी घर है।
जी।
तो किसी फ्रेंड को ज़रूरत है तो पैसा-वैसा ना दे, क्योंकि वही आपका शत्रु बन जाएगा।
जी। हाँ, बिल्कुल ठीक कहा आपने। और यहाँ पर अगर पुराने ऋण किसी के हैं तो वो उतरने शुरू हो जाएँगे। और जैसे आकाश ने कहा कि इच्छाएँ का भी घर है उसको भी देख रहे हैं और वीजा को भी देख रहे हैं, तो इच्छा वीजा की है तो वो भी कंप्लीट होने की कगार पे है। और एक बहुत बड़ी बात इन्होंने रेमेडी साथ-साथ में दी कि आप हनुमान चालीसा को आप ये मान लीजिए कि जैसे मैंने देखा है ना कई लोगों को बीपी की प्रॉब्लम होती है, सुबह उन्होंने वो गोली खानी खानी है, दुनिया बदल जाए, वो प्लेन में हो, वो ट्रेन में हो, वो घर में हो, वो मॉल में हो, उनको क्या यार ये गोली लेनी है उसके बाद मुझे कुछ भी बात करना। तो आपके लिए हनुमान चालीसा सभी असेंडेंट्स के लिए वैसे तो इन ढाई तीन सालों में वो काम हनुमान जी करने वाले हैं, बस जिन्होंने उनके पैर पकड़ लिए फिर कोई बात नहीं है।
एक और अ, रोहित जी, एक और बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि इनकी शायद ढैया भी खत्म हो रही है, जहाँ तक मुझे लग रहा है कि इनकी ढैया भी खत्म हो रही है।
हम्म। तो चलिए फिर इनको
हाँ, शनि की ढैया भी खत्म हो रही है और बहुत अच्छा, मतलब बहुत अच्छा इनके लिए टाइम है ये।
चलिए कुल मिला के बहुत अच्छा टाइम, अ, इनके लिए रहने वाला है और ये एक पॉजिटिव थिंग है कि मिथुन लगन वालों के लिए धन का समय तो चल ही रहा था क्योंकि राहु महाराज पहले ही 11वें घर में गोचर कर रहे थे। अब शनिदेव ने कुछ नए चैलेंजेस दिए हैं, जैसे हम देखते हैं ना कई बार गेम खेलते हैं नेक्स्ट लेवल नेक्स्ट लेवल, अब लेवल तो मुश्किल होता जाता है लेकिन डेफिनेटली गेम्स भी बढ़ते रहते हैं।
जी, जी।
तो आपके लिए गेम्स बढ़ेंगे जब आप शनिदेव जो, जो अभी चैलेंज देने जा रहे हैं नया, उसको आपको एक्सेप्ट करना है और पूरी मेहनत से, क्योंकि पराक्रम भाव पे भी दृष्टि है, आपको वो कंप्लीट करना है। और डेफिनेटली दुश्मन तो आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे। तो आपको, अ, विन विन सिचुएशन यहाँ पे नजर आ रही है। लेकिन मैं फिर वही कहूंगा कि विन विन सिचुएशन में हमें बचपन में एक स्टोरी सुनाते थे खरगोश और कछुए वाली। खरगोश को पता था मैं विन विन सिचुएशन में हूँ, लेकिन वो फिर भी हार गया क्योंकि उसे लग रहा था कि मैं तो जीता ही हुआ हूँ। तो आपको ओवर कॉन्फिडेंट बिल्कुल नहीं होना है। और जो हनुमान जी वाली बात बोली है वो very seriously from day one आज से ही शुरू कर दें, क्योंकि ट्रांजिट भले ही 17 को है लेकिन आप आज से एक्टिवेट हो जाएं उस चीज को लेके।
ओके रोहित जी, तो ये था जेमिनाई वालों के लिए प्रेडिक्शंस।
बिल्कुल, ये जेमिनाई का प्रेडिक्शन था।
अ,
और एक अच्छी बात मैं सबको बता दूं कि, अ, हम जब ये हिंदी वाले बहुत सारे रिकॉर्ड कर रहे थे तो कुछ फोन कॉल्स आकाश को आए, क्योंकि वो कैलगरी कनाडा में है, बहुत सारा फ्रेंड सर्कल ऐसा है जो इंग्लिश ही समझ पाता है, और बहुत सारे कॉल्स मुझे भी आए कि क्या इंग्लिश में भी होने वाला है। फिर हमने बैठ के डिसाइड किया कि यानी हाउ हम डबल मेहनत जरूर है लेकिन कोई छूट ना जाए, इसलिए हम इंग्लिश में करेंगे और वो भी आप AC Astro चैनल पर देख सकते हैं। इसके अलावा जो आकाश हर बार कहता है कि अगर आपको लग रहा है यार मैं कहाँ किसी एस्ट्रोलॉजर के पास जाऊंगा, फंस जाऊंगा, कोई गलत ना बता दे, मैं तो रिमोट जगह पे हूँ, फंसा हुआ हूँ, फटाफट से अपना डेट ऑफ बर्थ और टाइम और प्लेस कमेंट बॉक्स में डाल दें। आपका वो एनालाइज करने के बाद, देखने के बाद आपको संपर्क जरूर किया जाएगा by message, by mail, anything. तो ये हमारा एक इनिशिएटिव है। आकाश, ले फिर विदा आपसे।
जी। जी हाँ जी, हम अ, ये वीडियो को यही एंड करेंगे एंड होप करते हैं कि सबके लिए बहुत शुभ हो ये।
चलिए, 2023 सबके लिए बहुत बहुत ज्यादा शुभ हो। धन्यवाद।
धन्यवाद।